Hello guys, once again welcome back on my channel Maths with Dharna. Class 8 example 7 है, direct and inverse proportion chapter 11 का क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। Six pipes are required to fill a tank in one hour twenty minutes. ये कहता है कि एक टैंक को अगर आप छः पाइप उसमें लगा देते हो तो एक घंटा बीस मिनट उसको पूरा फिल होने में लगते हैं। How long will it take, कितना समय लगेगा if only five pipes of the same type are used. अगर उसी टाइप के आप पाँच पाइप लगाएँगे तो देखो जितने ज़्यादा पाइप होंगे उतना ही टैंक जल्दी भर जाएगा, यानी कि टाइम कम लगेगा। ज़्यादा पाइप टाइम कम, ठीक है, कम पाइप टाइम ज़्यादा। तो यहाँ पे एक चीज़ याद रखो, नंबर ऑफ पाइप्स अगर आपके होते हैं इंक्रीज, ठीक है, क्या होते हैं इंक्रीज, तो टाइम क्या होता है, घटता है। और अगर नंबर ऑफ पाइप्स होते हैं आपके डिक्रीज तो टाइम क्या होता है, बढ़ता है। यानी कि एक क्वांटिटी के बढ़ने पर दूसरी घटती है और एक के घटने पर दूसरी बढ़ती है। तो ये आपका है इनवर्स प्रपोर्शन। क्या है, इनवर्स प्रपोर्शन। और इनवर्स में हम x इंटू वाई कॉन्स्टेंट लेते हैं, बस इसमें आप ये चीज़ याद रखोगे। कैसे सॉल्व करेंगे, वही जो हमें निकालना है उसको लेट कर लेंगे। Let the time taken to fill the tank by five pipes be X R कह देते हैं इसको, ठीक है, या मिनट कह दो, बाद में चेंज कर लेंगे क्योंकि इसको मैं मिनट में चेंज करूँगी। वही अपनी टेबल बनाएँगे, सेम प्रोसीजर। दो चीज़ें क्या है यहाँ पे, एक तो है आपका नंबर ऑफ पाइप्स और दूसरा है आपका टाइम, ठीक है, जो कि मैं किस में लूँगी, मिनट में। अब देखो छः पाइप हैं, कितना टाइम लेते हैं, वन आवर ट्वेंटी मिनट। इसको मिनट में चेंज करो, एक घंटे में होती है सिक्सटी मिनट, ठीक है, प्लस ट्वेंटी, यानी कि कितना आया ये आपका eighty. How long will it take, मैंने माना एक्स, कितने पाइप्स के द्वारा, फाइव पाइप के द्वारा, तो यानी कि यहाँ पे फाइव आएगा। नंबर ऑफ पाइप्स कितने हैं, फाइव, टाइम कितना लग रहा है, एक्स मिनट। अब क्या है ये, देखो ये पहले वाला एक्स होता है, दूसरे वाला वाई होता है जर्नल। अब ये मैंने क्या बताया आपको, क्या है ये, इट इज इनवर्स प्रोपोर्शन, क्योंकि एक क्वांटिटी के बढ़ने पर नंबर ऑफ पाइप्स अगर बढ़ते हैं तो टाइम घटता है, टैंक जल्दी भर जाएगा। इट इज इनवर्स प्रोपोर्शन। अब याद रखोगे बस, इनवर्स प्रोपोर्शन में क्या लेते हैं, एक्स मल्टीप्लाई वाई, यानी कि सिक्स मल्टीप्लाई एट्टी, Is equal to five multiply x. बस ये चीज़ आपको यहाँ पे याद रखनी है। सिक्स एट ज़ा four eighty upon five is equal to x. Five nine ज़ा फोर्टी फाइव, फाइव नाइन थ्री बचता है, थ्री थर्टी फाइव सिक्स ज़ा थर्टी, यानी कि नाइन्टी सिक्स मिनट। अच्छा, अब नाइन्टी सिक्स का मतलब क्या है, यहाँ से सिक्सटी निकाल दो, नाइन्टी सिक्स में से सिक्सटी माइनस कर दो, सिक्सटी माइनस करते ही आपका क्या बचेगा, थर्टी सिक्स। और सिक्सटी मिनट का मतलब एक घंटा, यानी कि इसको आप क्या लिखोगे, one hour thirty six minute. ठीक है, तो आपको रिक्वायर्ड टाइम क्या हुआ, therefore required time to fill the tank is one hour thirty six minute. Video अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thanks for watching.